इस वीडियो में हम SF6 circuit breaker की बात करेंगे। SF6 gas को as an arc quenching medium use में लिया जाता है इस circuit breaker के अंदर। SF6 circuit breaker जो होते हैं ये बहुत ही अच्छे से आर्क को क्वेंच करते हैं हाई वोल्टेजेस के लिए भी, इसीलिए इनको high voltage high power services के लिए यूज़ में लिया जाता है। अलग अलग टाइप के SF6 circuit breaker अभी तक बनाए गए हैं जो कि अलग अलग वोल्टेज रेंज पर काम करते हैं। 760 टू 800 केवी तक SF6 circuit breakers को यूज़ में लिया जाता है। SF6 circuit breaker की कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज़, कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिनमें से सबसे अच्छी प्रॉपर्टी जो है वो इसकी हाई हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होना है। हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स को अब्जॉर्ब कर पाती है बहुत अच्छे से और फ्री इलेक्ट्रॉन्स को अब्जॉर्ब करके नेगेटिव इमोबाइल आयंस बनाती है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसका फ़ायदा किस तरीके से होता है। देखिए, जैसा कि हमने आर्क फिनोमेना वाला वीडियो देखा था, उसके अंदर मैंने आपसे बताया था कि जब भी कोई करंट केयरिंग कॉन्टैक्ट्स दूर होते हैं तो वहाँ पर हाई वोल्टेज होने की वजह से जो उनके बीच का मीडियम होता है वो भी आयोनाइज हो जाता है और उसकी वजह से वहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स डेवलप होते हैं, वहाँ पर करंट केयरिंग पाथ मिल जाता है, वहाँ पर करंट को पाथ मिल जाता है फ्लो होने के लिए, इसी वजह से वहाँ पर आर्क डेवलप होती है। तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स मेन रीजन है आयोनाइजेशन का। अब अगर हम किसी तरीके से उन फ्री इलेक्ट्रॉन्स को फिनिश कर दें, वहाँ से ख़त्म कर दें, तो आयोनाइजेशन भी नहीं होगा। आयोनाइजेशन नहीं होगा तो वहाँ पर आर्क भी नहीं बनेगी। तो SF6 gas जो है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है, तो इलेक्ट्रॉन को अब्जॉर्ब बहुत अच्छे से कर सकती है ये। अब इलेक्ट्रॉन्स को अब्जॉर्ब करने के बाद ये इमोबाइल नेगेटिव आयंस बनाती है। ये जो इमोबाइल नेगेटिव आयंस बनते हैं इनके पास इतनी एनर्जी नहीं होती है कि ये आयोनाइजेशन प्रोसेस कर सकें किसी एक गिवन इलेक्ट्रिकल फील्ड में। तो जैसा कि SF6 gas जब फ्री इलेक्ट्रॉन से रिएक्ट करती है तो या तो SF6 माइनस बनाती है या फिर SF5 minus plus fluorine atom बनाती है। और भी रिएक्शंस होती हैं लेकिन मेजोरिटी में ये दो रिएक्शंस होती हैं, ये नेगेटिव इमोबाइल आयन बनाती हैं जो कि फर्दर आयोनाइजेशन नहीं करते हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और जब ये फर्दर आयोनाइजेशन नहीं करते हैं तो इस वजह से SF6 gas की जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो भी बहुत अच्छी होती है। ये प्रोडक्ट्स बनने के बाद रिकम्बाइन होके SF6 बनाने की क्षमता भी रखते हैं, इसी वजह से इस गैस के रिकॉम्बिनेशन प्रोसेस भी हो सकता है, ये गैस वापस से बन सकती है। और इसको बनाया जाता है एक्चुअली क्योंकि SF6 gas जो है ये बहुत ही कॉस्टली होती है, तो बार बार नई गैस यूज़ नहीं कर सकते हैं। जो गैस यूज़ हो चुकी है उसी को वापस से रिकम्बाइन करके दोबारा गैस <clears throat> यूज़ में ली जाती है नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और केमिकल प्रॉपर्टीज़ मैं आपको बता देता हूँ। ये गैस नॉन इन्फ्लेमेबल होती है, मतलब आग नहीं लगती है इसके अंदर। कलरलेस, ऑर्डरलेस, नॉन टॉक्सिक होती है। देखिए SF6 gas जो है वो तो नॉन टॉक्सिक होती है, लेकिन जो इसके प्रोडक्ट्स बनते हैं, जो आर्किंग प्रोडक्ट्स बनते हैं आर्किंग ऑपरेशन के बाद, वो ज़रूर पॉइजनस होते हैं, टॉक्सिक होते हैं। हाई डेंसिटी होती है, लिक्विफिकेशन होने का डर रहता है हाई प्रेशर पर, तो इसीलिए प्रेशर और टेम्परेचर का भी यहाँ पर ध्यान रखा जाता है। एक्सीलेंट हीट ट्रांसफ़र प्रॉपर्टीज़, मतलब कूलिंग प्रॉपर्टीज़ अच्छी होती है, हीट ट्रांसफ़र प्रॉपर्टीज़ अच्छी होती हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज़ की अगर मैं बात करूँ तो ये केमिकली इनर्ट गैस होती है, इसके जो मेटेलिक फ्लोराइड्स बनते हैं उनकी डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ भी अच्छी होती है। इसके बाद हम SF6 circuit breaker के टाइप्स की बात करते हैं। तो मेनली तीन टाइप्स के होते हैं। पहला होता है non puffer type SF6 circuit breaker, दूसरा होता है single pressure puffer type SF6 circuit breaker, तीसरा होता है double pressure puffer type S S F six circuit breaker. तीनों टाइप्स की मैं आपसे बात करूंगा। आपको इन टाइप इस पूरे वीडियो के जितने भी नोट्स हैं, जो भी आपको पूरा रिटर्न मटेरियल है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जा कर के अपने नोट्स बना सकते हो। तो अगर हम बात करें non puffer type SF6 circuit breaker की, तो ये जो मैंने डायग्राम यहाँ पर बनाया है ये है interruption chamber of SF6 circuit breaker. इसके अंदर ये आर्क चैम्बर है, ये जो है ये पूरा मूविंग कॉन्टैक्ट है, ये फिक्स्ड कॉन्टैक्ट है, और यहाँ पर एक SF6 gas रिजर्वॉयर बनाया जाता है जिसके अंदर हाई प्रेशर के अंदर SF6 gas को रखा जाता है। इतना प्रेशर रखा जाता है कि वो गैसियस फॉर्म में ही रहे, लिक्विफिकेशन ना हो जाए, ठीक है। यहाँ पर जो मूविंग कॉन्टैक्ट है ये एक हॉलो सिलेंडर होता है, इसके अंदर एक गैस आउटलेट बना दिया जाता है। ऐसे ही जो फिक्स्ड कॉन्टैक्ट है ये भी एक हॉलो सिलेंडर होता है, इसके ऊपर यहाँ पर एक आर्किंग हॉर्न भी लगाया जाता है। आर्किंग हॉर्न जो है ये आपके स्विचिंग कंपोनेंट्स को फ्लैश ओवर के टाइम पर बचाता है, इंसुलेटर्स को बचाने के काम आता है, स्विच गियर के अंदर भी स्विचिंग कंपोनेंट्स को बचाने के काम आता है जब भी कोई फ्लैश ओवर होता है। तो ये पूरा कंस्ट्रक्शन हो गया इसका। अब ये कंस्ट्रक्शन की जो भी थ्योरी है वो भी मैंने यहाँ पर लिख रखी है, तो आप यहाँ से इसको नोट कर सकते हैं।
ये जो कॉन्टैक्ट्स हैं, फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, मूविंग कॉन्टैक्ट और जो आर्किंग कॉन्टैक्ट है, इनको copper tungsten arc resistant material से कोटेड कर दिया जाता है ताकि इनका डिटोरेशन ना हो। ओके, अब मैं आपको इसकी वर्किंग बताता हूँ। तो देखिए, जब भी, जब तक कोई फॉल्ट नहीं आता है सिस्टम में, तो ये जो मूविंग कॉन्टैक्ट है ये फिक्स्ड कॉन्टैक्ट के साथ अटैच रहता है, मतलब ये यहाँ पर अटैच रहता है और इसके अंदर SF6 gas भरी पड़ी रहती है जो कि 2.8 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर पर रखी होती है। अभी तक जो SF6 रिजर्वॉयर के अंदर जो गैस है वो यहाँ पर नहीं आई है, उसका वॉल्व ओपन नहीं हुआ है। अब जैसे ही कोई फॉल्ट आता है तो ये जो मूविंग कॉन्टैक्ट है ट्रिपिंग इम्पल्स के साथ इस फिक्स्ड कॉन्टैक्ट से दूर होने की कोशिश करता है। अभी जैसे जैसे पीछे जाता है तो यहाँ पर आर्क बनना स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, ये जो मूविंग कॉन्टैक्ट है इसके साथ जो SF6 रिजर्वॉयर, जो बाहर जो अपना टैंक लगा है जिसके अंदर SF6 gas भरी पड़ी है, उसका जो वॉल्व है वो इस मूविंग कॉन्टैक्ट के साथ सिंक्रोनाइज करा जाता है। इट मीन्स कि जैसे ही ये पीछे होगा वहां पर वो वॉल्व भी खुल जाएगा। तो इसके पीछे होने के साथ साथ आर्क यहाँ पर बनेगी, आर्क बनने के साथ साथ SF6 gas भी यहाँ पर आने लगेगी। अब ये जो नई गैस आ रही है हाई प्रेशर गैस है। जैसे ये गैस यहाँ पर आएगी, यहाँ पर जो इस गैस का प्रेशर है वो अप्रॉक्स 14 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। तो इस गैस की प्रॉपर्टीज मैंने आपको बताई कि ये हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होती है। अब जैसे यहाँ पर आर्क बनी तो यहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं, इसका मतलब है क्योंकि आयोनाइजेशन हो चुका है, तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स को ये गैस अब्जॉर्ब कर लेगी। इस गैस की हीट ट्रांसफर प्रॉपर्टीज अच्छी है, इसका मतलब ये इस आर्क को फिनिश कर देगी, इस आर्क को कूल करके फिनिश कर देगी। फर्दर आयोनाइजेशन तो नहीं हो सकता है क्योंकि इमोबाइल नेगेटिव आयंस पहले मैं आपको बता चुका हूं कि इमोबाइल नेगेटिव आयंस बना देती है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स को खत्म कर देती है। तो इस तरीके से ये जो आर्क इंटरप्शन प्रोसेस है ये बहुत फास्ट होता है क्योंकि SF6 gas की प्रॉपर्टीज इतनी अच्छी होती है कि ये इस आर्क को बहुत जल्दी फिनिश कर देती है। फिनिश करने के बाद ये जो SF6 gas है, ये कुछ प्रोडक्ट्स बनते हैं इस SF6 gas के जो ऑब्वियसली पॉइजनस होते हैं। ये, ये इस मूविंग इस जो ये जो सिलेंडर है मूविंग चैम्बर का हॉलो सिलेंडर है, इसके अंदर कुछ गैस आउट आउटलेट्स बनाए जाते हैं। इस गैस आउटलेट्स के थ्रू होते हुए एक दूसरे चैम्बर में चली जाती है जहां पर इसको रिकम्बाइन करा जाता है, रिकंडीशन किया जाता है। तो ये होता है non puffer type S F six circuit breaker. इसका पूरा कंस्ट्रक्शन और पूरी वर्किंग मैंने यहाँ पर लिख रखी है, तो ये आप यहाँ से देख के नोट कर सकते हैं।
जो वॉल्व है, देखिए यहाँ पर लिखा है the valve is closed with the action of set of springs after the breaker operation. जैसे ही ब्रेकिंग ऑपरेशन खत्म होता है तो ये वॉल्व अपने आप क्लोज हो जाता है स्प्रिंग्स की मदद से। अब मैं आपसे बात करता हूँ single pressure puffer type circuit breaker की। देखिए ये जो दोनों टाइप्स हैं ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं जितना पहले वाला इंपॉर्टेंट था। अगर आपको यूनिवर्सिटी एग्जाम में स्पेसिफिकली पूछा जाए कि आप single pressure puffer type circuit breaker या double pressure puffer type circuit breaker, ये सिंपली ऐसा कह दिया जाए कि puffer type circuit breaker भी बताएँ, तो ही आप ये दोनों को बनाएँगे और लिखेंगे, नहीं तो आप सिर्फ और सिर्फ non puffer type circuit breaker ही लिख करके आ जाना। इनकी कंस्ट्रक्शन और वर्किंग मैं आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आप इस डायग्राम पर ध्यान दीजिए। इस डायग्राम के अंदर आपको एक सिलेंडर नजर आएगा, इसको हम मूवेबल सिलेंडर बोलते हैं। ये जो दोनों पार्ट्स हैं ये मूवेबल सिलेंडर है, ठीक है। ये जो है ये फिक्स्ड पिस्टन है, ये वाला जो ब्लैक पार्ट है ये फिक्स्ड पिस्टन है, ये मूविंग कॉन्टैक्ट है, ये फिक्स्ड कॉन्टैक्ट है। यहाँ पर एक रॉड लगाई जाती है, इसके बीच में नोजल रखी जाती है। इस रॉड के बीच में और इस फिक्स्ड पिस्टन के बीच में यहाँ पर SF6 gas भर दी जाती है बिना किसी कंप्रेशन के। अभी यहाँ पर ये गैस बिना किसी कंप्रेशन के रखी है, सिंपली रखी है। यहाँ पर करंट जा रहा है, सारा काम नॉर्मली हो रहा है जो होना चाहिए, अभी कोई फॉल्ट नहीं आया सिस्टम में। लेकिन जैसे ही कोई फॉल्ट आता है सिस्टम के अंदर तो ये जो मूविंग कॉन्टैक्ट है ये पीछे होने की कोशिश करता है। अब ये जैसे ही मूविंग कॉन्टैक्ट पीछे होता है तो ये जो मूविंग सिलेंडर है ये इस मूविंग कॉन्टैक्ट के साथ सिंक्रोनाइज्ड रहता है, तो ये मूविंग सिलेंडर भी इस मूविंग कॉन्टैक्ट के साथ पीछे होने लगता है। अब आप खुद इमेजिन करिए कि जब ये मूविंग सिलेंडर और जब ये मूविंग कॉन्टैक्ट दोनों पीछे होंगे तो ये जो रॉड कनेक्टेड है ये भी पीछे होगी। ये जैसे जैसे पीछे होगी तो ये पिस्टन तो यहीं की यहीं है, ये पिस्टन यहीं है। अब ये जैसे जैसे पीछे होगी तो ये जो गैस भरी पड़ी है ये गैस पर प्रेशर बनेगा, कंप्रेस होगी। तो अब इस वीडियो में आप आ जाइए। अब जब इस पिक्चर को हम देखें तो ये गैस अब हाईली कंप्रेस्ड हो चुकी है, क्योंकि ये जो रॉड है ये बहुत करीब आ चुकी है, तो इसका प्रेशर बहुत ज़्यादा हो चुका है। एक पर्टिकुलर लेवल पर जाने के बाद ये जो नोज़ल है ये खुल जाती है। अब आपको पता है कि जब मूविंग कॉन्टैक्ट फिक्स्ड कॉन्टैक्ट से दूर हो रहा था उस टाइम पर उन दोनों के बीच में आर्क भी बन रही थी, तो ये आर्क यहाँ पर बन रही है। अब कुछ देर बाद जब कंप्रेस्ड गैस कंप्रेस्ड होने के बाद ये गैस जब इस नोजल के थ्रू बाहर आती है तो ये इस, इस आर्क के थ्रू गुजरेगी, इस आर्क की तरफ से गुजरेगी और इस आर्क को फिनिश कर देगी। सेम प्रॉपर्टी है कि यहाँ पर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स मौजूद है उनको अब्जॉर्ब कर लेगी, इस आर्क को कूल कर देगी और फाइनली इंटरप्ट कर देगी करंट को। आर्क फिनिश करके करंट इंटरप्ट हो जाएगा। ये जो सारा प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं single pressure puffer type circuit breaker.
यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, सिंपल है। अब हम बात करते हैं double pressure puffer type circuit breaker. इसको सिंगल प्रेशर इसलिए बोला क्योंकि इसके अंदर एक ही प्रेशर को यूज में लिया गया है, लेकिन इस वाले के अंदर डबल प्रेशर यूज में लिया जाता है। तो आप इस, इसका फिगर देखने की कोशिश करना। इसके अंदर भी फिक्स्ड कॉन्टैक्ट होता है, मूविंग कॉन्टैक्ट होता है, नोजल लगी होती है। इस नोजल को कुछ और मैं आपको बताता हूँ। नोजल लगी होती है, एक हाई प्रेशर होता है, एक तरफ लो प्रेशर होता है। आपको हमेशा पता है कि कोई भी चीज़ का फ्लो जो है वो हमेशा हाई टू लो प्रेशर की तरफ जाता है। जहाँ हाई प्रेशर है उधर से लो प्रेशर की तरफ जाएगा, सिंपल है। इस नोजल को कुछ इस तरीके से बनाया जाता है कि जब यहाँ से गैस फ्लो होती है तो इसका फ्लो रेट बहुत तेज हो जाता है। इस तरीके से इसका कंस्ट्रक्शन होता है। तो अब हम यहाँ पर देखें कि जैसे ही मूविंग कॉन्टैक्ट दूर होता है यहाँ पर आर्क डेवलप होती है। एक समय के बाद ये जो प्रेशर है यहाँ से जो गैस है वो फ्लो होती है लो प्रेशर की तरफ। अब ये जब लो प्रेशर की तरफ जाती है तो ये दो काम करती है। पहला तो कि यहाँ से इस आर्क का जो क्रॉस सेक्शन है उसको कम कर देती है। इस आर्क के क्रॉस सेक्शन को कम करने से क्या होता है कि इसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। रेजिस्टेंस का फॉर्मूला आप जानते हो, R is equals to rho L upon A, मतलब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जब बढ़ेगा, सॉरी जब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम होगा तो जो रेजिस्टेंस है वो इंक्रीज होगा, और जैसे रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा इसका मतलब है इस यहाँ की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी। दूसरा जो है कूलिंग प्रॉपर्टीज है कि ये आर्क इसको कूल कर देती है। तो इस तरीके से यहाँ पर भी आर्क फिनिश हो जाएगी। तो ये हमारा हुआ double pressure puffer type circuit breaker. ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो non puffer type circuit breaker है, वही आपको एग्जाम में लिखना है। अब मैं एडवांटेजेस की बात करता हूँ तो कोई रिस्क का, कोई फायर का रिस्क नहीं है यहाँ पर, कार्बन डिपॉजिट नहीं होता है, कार्बनाइजेशन नहीं होता है, आर्किंग टाइम बहुत कम होता है और लार्ज करंट को इंटरप्ट करने के काम में लिया जाता है, नॉइसलेस ऑपरेशन होता है। देखिए air blast circuit breaker जो था ना, उसके अंदर जो एयर थी वो आर्क इंटरप्शन के बाद एटमॉस्फेयर में चल जाती थी, हमने पढ़ा था पिछले वीडियो में। उसमें इसमें ऐसा नहीं है, इसके अंदर जो SF6 gas है वो सिस्टम में ही रहती है, एटमॉस्फेयर में नहीं जाती, क्योंकि बहुत महँगी होती है। अगर उसको एटमॉस्फेयर में फेंक दिया और नई गैस लाए तो फिर ये काम ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा खर्चा होता है SF6 gas के अंदर, इसीलिए उसको बार-बार रिकम्बाइन करके, रिकंडीशन करके काम में लिया जाता है। तो क्लोज चैम्बर होने की वजह से इसका जो ऑपरेशन है वो नॉइसलेस होता है। और भी कई फायदे होते हैं, नो मॉइस्चर, डस्ट प्रॉब्लम, कोई डस्ट प्रॉब्लम नहीं होती है। दूसरा, फायर एक्सप्लोजन का डर नहीं होता है। जैसे कोयल, कोल माइंस जो होती है वहाँ पर इस circuit breaker को यूज़ में लिया जा सकता है, क्योंकि इसका ऑपरेशन जो है वो अंदर ही अंदर होता है सारा, बाहर से कोई रिलेशन नहीं होता है।
मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट कम होती है क्योंकि जो इसके कॉन्टैक्ट्स हैं उनका डेटोरेशन नहीं होता है, जैसा कि ऑयल circuit breaker में तो बहुत ज़्यादा होता था क्योंकि उसके अंदर आर्किंग टाइम भी ज़्यादा था, इस वजह से वहाँ पर मेंटेनेंस बार बार यूज़ मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती थी, ऑयल को बार बार चेंज करना पड़ता था। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। करंट चॉपिंग की प्रॉब्लम भी यहाँ पर कम से कम देखने को मिलती है। डिसएडवांटेजेस की बात करें तो SF6 gas महंगी होती है, सबसे बड़ा डिसएडवांटेज। एडिशनल इक्विपमेंट लगाने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि इसको बार बार रिकंडीशन करना पड़ता है। वही जो air blast circuit breaker के हमने अंदर देखा कि गैस है तो लीकेज प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए वहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है। और जो आर्किंग होने के बाद SF6 gas रहती है वो पॉइजनस होती है, तो वो नुकसान कर सकती है ह्यूमन बीइंग को। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो के सारे नोट्स का डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से बनाइएगा। और हमारे telegram चैनल को भी आप ज्वाइन कर लो, वहाँ पर भी मैं आपको कई सारी अच्छी चीज़ें प्रोवाइड करता हूँ, जैसे कि फ्री बुक वगैरह प्रोवाइड मैं आपको करता हूँ। इंस्टाग्राम पर भी आप हमको ज्वाइन कर सकते हो।